सिविल अस्पताल में 13 फरवरी से हटाल पर बैठे एनेचम करमचारियों ने 21 दिन अपनी हटाल को समाप्त कर दिया बुधवार को एनेचम करमचारी वापिस काम पर लोड़ गए सिविल अस्पताल का काम सुचारू रूप से शुरू हो गया है एनेचम के जिला परधान आमित मलिक ने बताया कि उनकी सीम से बात हो गई है सीम ने उनकी सभी मांगे मानने का आश्वाशन दिया है इसलिए उन्होंने अपनी हटाल खत्म करके डूटी जॉइन कर ली है कल सीम साब ने और हमारी मीटिंग हुई है उसमें सभी मांगों को मांगने के लिए आश्वाशन दिया है और आज एक दो डिमांड का पत्तर भी शायद जारी हो जाए जो हमारी स्ट्राइक कॉल ओफ की है कि सरकार दोरा हमारी मांगों को सहमती जटा दी गई है एक regularization की demand के उपर तो सरकार ने मना किया है लेकिन जो सेवा सुरक्षा है उसके लिए सरकार ने ये काया कि हम बविश्य में जो भी इसका alternate होगा वो हम आपको देंगे हमारी मांगे थी एक तो सात्मा वेतनाय लागू किया जाए एक सेवा सुरक्षा दी जाए सेवा सुरक्षा ये थी कि भी जब तक हमारा contact हर साल renew होता है वो हर साल renew ना करके दो साल में चार साल में जो भी appraisal के accordingly है जो इतने दिन का NHM प्रोग्राम है उतने दिन का हमें contact दिया जाए क्या नाम आपका आमित मलिक तो आज बता रहे हैं का अर्टाल करते हैं हाँ NHM के स्ट्राइक काफी दिनों से चल रही थी एफेक्टिवली तो तेरा दो से तेरा फर्वरी से स्ट्राइक चल रही थी ये इसमें करीब 120-500 के करीब ते कुछ बीच में आ भी जाते थे फिर कुछ रह भी जाते थे काम जो बादित था तो आज डिप्टी NHM है जो हमारे एडक्टर सुने जा वो भी गई थे सुबह इंचर रिक्वेस्ट भी किया भी सारे जोइन कर लो इसमें एडमिस्टेशन का भी हमारा पूरा साथ था मैडम है जो डिप्टी कमिशनर उन्होंने भी कल में मिला था जोइन किया था तो NHM की तरफ से उनका भी बड़ा सोफ्ट कोर्नर था आक उनको एक बार कहलो भी जोइन कर ले हमने किसी को कोई ऐसे नुक्षान भी नहीं किया परजेंटली वह आप यह अपने राइट के लिए लड़ रहते तो एडमिस्टेशन भी उनके साथ था तो आज सुबह मॉर्निंग से डक्टर सुनेजा लगे हुए थे इनसके इसमें तो सबने आज जोइन कर लिया भी वहीं से आ रहे हैं तो इसमें थोड़ा सा इस सुथाथ भी कुछ दिन का जो बैक लोग ही कठा हो रहा है तो वह हमने उनसे रिक्वेस्ट करी थी आप जो काम जो रुक्या बीच का वो सारा आप अपना पूरा कर दो तो उन्होंने सब ने हमारे को एशोर किया है वह हम जल्दी से जल्दी जो हमारा बैक लोग है हम सारा पूरा कर दें